मैं शुरू करीती पुछी बात जिसमें ये चर्चा आई थी कि अज्ञान से मोहित है मती जिसकी वो ऐसा मानता है कि ये पुद्गल द्रव्यो मेरे हैं कौन से पुद्गल द्रव्यो कि बध्धम अबध्धम चतहा जीवो बहुभाव संजुत्तो कि जो बध्ध हैं जीव से और जो अबध्ध हैं यानि कि शरीर और आठकरम ये बंधे हुए हैं और अबध्ध में शरीर से संबंदे जितने भी पदार्थों को हम अपना मानते हैं अबध्ध में आते हैं जीव से बंधे हुए में तो ये बध्ध और अबध्ध पुद्गल द्रव्यो ये सब मेरे हैं ऐसा कौन मानता है अज्ञान से मोहित मती है जिसकी बोजी अज्ञान से मोहित है मती याने की मती याने की हमारा ज्ञान हमारी समझ मोहित है मोहित है याने की जो वर्ड में हम मोहित यूज करते हैं जैसे कोई शराब पीले बहुत हैवी धुतूरा खाले तो उसको जो चीजें जैसी होती है वो नजर नहीं आती तो अज्ञान ने हमा नजर आता है कि ये मेरी नहीं है ये मुझे छोड़के चली जाएंगे लेकिन फिर भी इसका मोह ये मानने को तैयार नहीं है यानि कि दिमाग में इसके शेड आ चुका है मोह का तो वो मोह कैसे जाएगा तो बोल रहे हैं कि तुम्हारी सही समझ होने से समझ की बार-बार शद तो एक दिन आएगा जबकि मेरी इमानिता पक्की हो जाएगी कि हाँ ये वाकई में गलत तो इसलिए ये बात यहां पर समझा रहे हैं कि सर्वग्य के ज्यान में सवण हु नान दिठो सर्वग्य के ज्यान में सपश्ट दिख गया है आप और मैं तो शायद नहीं देख पा लेकिन सर्वग्य के ज्यान में सपश्ट दिख्या है कि जीव वोग लखनो ने चम कि जीव तो उपयोग लख्षण है हमेशा और जब जीव उपयोग लख्षण है तो बाकी सब जो तुम्हें नजर आ रहे हैं राग द्वेश या पर्पदार ये तुम होई नहीं ये बात गई जलक गयाak, आब वो बोल रहे हैं कि तो डाटते हैं समझो केसो पोगल दवी बूत ओ जम भणसी मज़ा मिणंङम क्या वो तुम पुदगल दव्वे बूत हो चुके हो अनादी काल से पुदगल के साथ रहके क्या तुम पुदगल हो गए जो कहते हो कि ये मेरे है ये ही टोन है इस जो मैं बोल रहे हैं कैसो पुदगल रभी भूत दो क्या वो पुदगल रभी भूत हो गए जम भनसी जो कहते हो मज्जमिडम कि ये मेरे है कि तुमको तुम्हारे दिमाह में यह बात बैठ क्यों नहीं रही लोजिकली जब तुम आज से पुदगल रूप हुए नहीं तो वो तुम्हारे को नहीं सकते हैं तो अब यही बात आ गई कि जदी सो पुगल दवी बूध हो यानि कि यदी जीव पुदगल दवी बूध हो जाता जीवत्तम आगदम इद्रम इद्रम यानि कि जो आन्य है यानि कि पुदगल जीव में आ जाता और जीव पुदगल हो जाता यानि दोनों अगर मिक्स हो जाते तो सको वत्तुम तो तुम कह सकते हो किती इजी लेंग वे तो सको वक्तुम कह सकते हो सको याने सकते हो तो तुम कह सकते हो क्या जे मज्जमिनम पो गलम दवं कि ये पुद्गरद्रवे मिल रहा है क्या बात आई यहां में बेसिकली तो यह साफ बात ही आई कि यह सब मिलेंगे एक ही जगय पर एक छेत्रागा संबंध के द्वार दिखेंगे एक मेक लेकिन हमारी बुद्धी हमारी चातुर्य इस चीज में है कि हम इसको भिन भिन जांगे देखो दुनिया में भी होश्यार आदमी कौन कहलाता है जो hidden agent आज भी समझ जाए नहीं आप कह रहे हो वो नहीं समझें आपकी smile को खाली नहीं देखें आपके शब्दों को मात्र नहीं सुनें आपकी body language को भी पड़े और उसके पीछे क्या intention है सामने वाले का उसको ताड़ जाए क्या किया उसने भेद विज्ञान किया कैसे वेद विज्ञान किया कि इसा यह कह रहे हैं पर आक्चुली में यह मोटिवेटेड बाई था इसने तो चातुर्य हमेशा भेद विज्ञान किया कि चातुर्य हमेशा चातुर्य में समझते हो ना है चातुर्ता intelligence, होश्यारी, कुशल्ता यह किस चीज में है कि you don't just see what is visible you understand what is the fact behind it तो दिखता तो है शरीर आत्माइक, दिखता तो है मोहोराग्वेश爵 आत्माइक, लेकिन तुम हाथी की तरहा जड्मति रहोगे जो धारणया उप्पर दिया, क्यों? क्योंकर जैसे हाथी, अनाज और धात के बीच की फ़रक को नहीं समझने, जैसे हाथी फ़रक को नहीं समं एक बात बताओ, यदी बदाम खरीदने जावाँ और दो टाइप की बदाम हो, एक तो निकली हो यह अंदर की और एक उसके बाहर के खोल के साथ है। शुट बोथ सेल अधी सेम प्राइस। वाइ नौट। पड़े चतो रहो आप। तोहद अश्यार हो। क्योंकि आपको पता है कि यहां पे तो 70% तो फिक जाएगा वे। अंदर का वेटे वो रियल है खाने की वस्तुट। तो फिर तुम खरीदते क्यों हो खोली वाला बदाम जब खरीदते हो। क्या हम वेद विज्ञान पूर्वक खरीदते हैं। क्या भार का खोल फेकूंगा, अंदर का खांगा। तो जिऊँगे कैसे। क्या जिऊँगे ववाभार से जैसे खौल खो खरीदतो लोगे। तो जीहोंगे तो अव्हार से, कैसे किसा अई म Price अब साल है कि अपका पुछने जाना था है रहा किसा है अठबडे तो सेम रहता है अनाभी से अनन्त तक, there is no difference, right? then why are you asking me? अ पुद्गल तो पुद्गल में यह हाल पूछने आया था वो तुमसे वो भी अगर ग्यानी होगा तो जानता होगा और अग्यानी होगा तो तुम्हारे प्लाइट से भी जानता होगा काफी मीटिंग श़र्योंगी anyways तो इसलिए मताया देखो हम कैसे समझ गए हम होश्यार हैं ले तो यहां भी वह होश्यारी अपेक्चित है हमसे तो ऐसे इनने आपर अपर अधारन दिया एक स्वठिक पाशान का जो हमने पिछली बार डिसक्रस किया था और एक हाती ने अनाज सम्मिलित घास को जो खाया इसका कि नजर मिक्स आता है पर तुम्हारी द्रिश्टी की होश्यारी हो जी चाहिए कि तुम उसको स्प्लिट करके समझ लो तो दो धारन तो यह आय थे अब तीसरा मैंने का था कि इस बार लूंगी तो जो मैं ले चुपियों I am not repeating that anymore हमने कहां तक रीड किया था यह वाला आत्मक्याती वाली ठीका यह रीड नहीं उसको रीड कहां तक कर लिया था नहीं क्या है तो आप रीड करोगे यह जहां तक Anybody, whoever is willing to जिस प्रकार स्पतिक पाशान में 254 page number यह समझा चुकियों वह एक्स्प्लेइन नहीं करूंगी आगे वाला आएगा वह एक्स्प्लेइन करूंगी पढ़ रहा है कोई? जो आत्में बताया का जो आत्में ख्याती कि ठीका है वह है जिस प्रकार स्पतिक पश्काण में अनेक प्रकार के रगों की निकटता के कारण अनेक रुपता दिखाई देती है स्पतिक का निर्मल स्वभाव दिखाई नहीं देता उसी प्रकार एक ही साथ अनेक प्रकार की बंधन की उपाधी की अती निकटता के से वेग पुर्वक बहुत हुए असोभाव भावों के संयोग वश्क अपने सोभाव भाव के तीरो बूर वो जाने से यहां यह क्या बोल रहे हैं कि एक ही साथ अनेक प्रकार की बंधन की उपाधी की अती निकटता से यानि कि आत्मा में बंधन की उपाधी है यानि कि पुद्गल करम का उदय भी चल रहा है और मैं खुद भी अपने राग से जो बंध गया हूँ उसके कारण अती निकटता से राग द्वेश मेरे अस्तित्व के साथ में इतने गुले मिले हूए हैं अती निकटता या जो बदाम और खुल जा टू जा टुगेधर अनाज और घास जा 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 टूगेधर तो ऐसे यह बंधन की मेरे अती निकटता जो है उससे वेग पूर बेग पूर्वग बहते हुए अस्वभाव भावों के, अस्वभाव भाव कौन-कौन से हुए हमारे? आत्मा के, रागवेशादी भाव, यह अस्वभाव भाव है, तो यह बेग पूर्वग बहते हुए, मतलब यह continuously, there is no gap in the, you know, continuously speed से मोह रागवेश हमारे चलता ही रहता है तो यह आत्मा उस मोहराग द्वेश के साथ इतना घुला मिला नजर आता है, कि हम दोनों का डिफरेंस ही नहीं बढ़ता है, तो ऐसे सैयोग वश अपने स्वभाव भाव के तिरोगूत हो जाने से, कि यह मोहराग द्वेश के कारण मेरा जो ज्ञान मात्र स्वभाव है, व इसको समझाने के लिए मेरे पास मैं, मैं पिच्चर तो दिमाग में बहुत बन रही है, शब्द उत्ते समझ नहीं आ रहे हैं, लेकिन मैं कोशिश कर रही हूँ, आप एक इमैजिन करो, एक आदमी को देखो, ऐसे हम भी हैं, लेकिन एक आदमी को देखो, ताकि यह भाव भ अरे इसको हटा दो, कंटिनियसली विकल्पों में, विकल्पों में ऐसा उलचा हुआ है कि उसको शांती नहीं नज़र आ रहे है, आप एसे पिक्चर आइस कर सकते हो किसी को, आस पास में जिसको भी देखोगे सब ऐसे ही मिले, रोड के ऊपर किसी को देखोगे, आज सब ही आज सब की, छेत्र अलग-अलग हो सकता है विकल्पों का, पर कंटीनियसली विकल्पों से दिमाग को ऐसा इसने ग्रसित कर रखा है, जैसे ये विकल्पों का भूत, ने इसके को ऐसा जकड रखा है, कि इससे बाहर निकल के शांती काम बिलती है, आप पिचर इस कर पारा हो जो मैं कोशिष कर रहे हूं समझाने के एक कॉंस्टिंटलीए प्रवजन सार में आता है आपको जैसे मैं श्रीमत राइचंजी का उधारन दू वह शतावधानी थे और वो उनके नातक में भी और कहानियों में दिखाते हैं कि वो कोर्ट में खड़े हो गए और वो हर जगए पर इतनी सारे कंटिनियसली चीजां चल रही हैं और वो सब को ट्रैकर है अब उपियोग जो होता है वो पता है कैसा होता है? एक होता है जैसे कवे की आंख की पुतली है आख के जो सौकेट से वो दो होते हैं पर पुतली एक होती है पर आप जहां से भी देखोगे वो इतनी शीघरता से घूमती है कि इट कवर्स एबरीटिंग ऐसे जब हम मुवी देखने जाते हैं है तो आप पिक्चर एख रहा हो जो फोटो डिख रहा है वो देख रहा हो कि आप उसका व्यूजिक डायलोग सुछ रहे हो कि आप दिमाज से उसकी प्रोसेसिंग औरे जैसकी कि आप वह की सेट के कमफर्ट को干र्कला और ये si अँआ त सेजर्ई को fucking कि एक इंडृ एक उप्योग की यह इंडृ तो एक साथ जान सकता एकी समय तो वह इतनी शीगरता से गूंता है कि हम उस सब को एड़ करके दिमाग में वो पूरी उसकी पिक्चर बना लेते हैं अब मैं शताव धानी पर आओ कि शताव धानी में जब इतनी सारी चीजें एक साथ सामेटेनिसली चल रही है आपको उसके मन की आखुलत और विकल्प का अंदाज़ा भी है आप लोगों से कितने लोग मल्टी टास्क करते हैं वोमना यूजरी कंपेरिटिवली मोर मल्टी टास्कित थे ने अगर आप लोग कंप्यूटर की ओपर कितने लोग बहुत काम करते हैं और नहीं खास आप लोग शाहिए वह भाग ना समझ भाए में पता हूँ तो जब आपने 20 windows खोल रखे हो, 20 में एक साथ chatting चल रही है, और आप all-tap all-tap करकर करके इसको ट्रैक कर रहे हो, इस पोजे को ट्रैक कर रहे हो, आप चाताव गानी की तरही है गूंते हो. आज घर वाथ अब तरह पर हो, इस चाट पर अलग चल रहे हैं, उस चाट पर अलग चल रहे हैं, समझने की कोशे शक्रियं हैं,е मैं सब आ किसे बतार ही हूं। ढू मैरीज़ फिरमाहिक बैंनि धापनिंगर गालेग। वाइल better था तरए हैं। दिमाग आपका चल रहा है वो कंटिनिसली एक समय में एक जगे चलता है लेकिन हरी को ट्रैक कर रहा है और कितनी जल्दी सामने से रिक्वार्मेंट आती है उतनी फास्ट आपको मुफ करना पड़ता है इसंट इसन्ट एप और जितनी फास्ट मुव करते हो उत्ती आकुल तो और विकल जादा हो आप सोचो यदि आपके पाज्यों में छह बच्चे हो तीन का तो मुझे एक्सपीरियंस है करते हैं जह सकते हैं एक न हो पतलों मुझे लगां पॉली अ लेक्ष्टा जाता हो मुझे कर्या हो आपको पासे आदेशन से करे ऩ करीब यहां द्रिधा अदधेशन कीच्ट फॉलि एन एक नहीं हो सब्सक्राइब लिए पासे कर् आदा हो और जοन से करों पासे कोई कि मैं अब नहीं करूंगा यह सब नहीं करने से मेरा मैं आत्मा की जो अनुगतु करना चाहता हूं वो चुप जाओंगा इसलिए उन्होंने इसलिए इसलिए लाइट लेकिन वो बात तो बिल्कुल सत्य है क्योंकि जिसका पर्मय और पर्मय भी इतनी जगे पर उप्योग हो उसमें कैसे जा सकता है मेरा यह बूलना है कि एक समय में एक काम करो उसकी अपेक्चा एक समय में छे काम करो उसमें विकल्प और आकुलता बहुत होती है में को यह बात समझे अब भी आपके यदि समझो ट्रैक करना पड़े ना के रश्वेन बोले मैं आ रही हूं मुझे लेने के लिए किसी को भेज देना आप प्रवचन में कितना उपयोग लगा पाऊगो दता हूं कितने डिस्ट्रैक्टेड हो जाते हैं हम सिर्फ दो चीजों पर मैं अपनी आफुलता होते ही मेंटली आप एग्जोस्ट हो जाते हैं पूरा ड्रेन हो जाता है ब्रेन ड्रेन तो ऐसा जो मैं आपको अधारन दे के समझाने की कोशिश कर रही हूं मैं यह बता रही हूं कि संसारी जीवयों के साथ मैं रादवेश मोहू का ऐसा कंटिनि यह अची कि यह बुरा है अब यह क्यों नहीं है अब आबास क्यों आरही है थन्डी हो गयpek सोफा को की शल्ए कर देना चाहिए बुल नहीं पहला है जां अज केन्य कंतिया अज पादी नहीं इंए हिधर वह निस जटनि अब है Den UK देखा है हमारा कैसे चलता है कुषिया ध इसमें कि तेशैन मेरे बिना स्वे निंग एक ग्यान को मेरा ज़ानना बिना आदिकाल से कि आपने मात्र जाना हो विग्रेगती में नहीं बीता ऐसा एक समय कि मात्र जाना हो और रागदेश नहीं किया quickly you jump on to conclusion यह बढ़िया है यह बेकार है और कुछ नहीं तो यह बोर है इसमें मुझे इंट्रेस्ट नहीं है इंट्रेस्ट नहीं मतलब द्वेश है इंट्रेस्ट नहीं है मतलब वीतराक्ता नहीं है हमारा इंट्रेस नहीं है बतलब तूँँ दूएश है तुम उसको दूर करना चाहते हुँ यो नहीं पसंद है इंट्रेस नहीं है तो कोई बात नहीं जानते हैं क्या तक लीफ है यह व्यक्ति बहुत बॉरिंग है मुझे इंसे बात करना बिल्कुल पसन मुझे, तो सुन लो, मुझे इंट्रेस्ट नहीं आ रहा है इंसे बात करने में, कोई बात नहीं, सुन लो, मत करो बात, चुपचा बैठ के जान लो जो पूल रहे हैं, किती देर तक बैठ हो लो, क्यों नहीं, उन्हें आपको मारा, पी अज़ें, आपको राग होता हैं, उनसे नदवेश होता हैं, तो अच्छा है ना, अगर वीत रापता होती है, तो फरक नहीं पड़ना चाहिए, हम क्या समझते हैं, जिन चीजों में हमें डिसिंट्रेस्ट है, उसमें हमें वीतरापता आ गई है, ये जूट है, जूट, आपको शरीर कैसा लगता है आपका शरीर खुद का तो यह तो राकर लिया और जो थोड़ा धरम के जौन पे चड़ जाता है जाता है और वो ज़्यादा ही सुन लेता है पल रुदिर राधमल खैली की कसवसादिते मेली नवद्वार बहेग इंकारी अस्देह करे के मियारी क्या करता है वो द्वेश करता है बलकुल वाई वाई गांट यू पी यूनो स्टेबल आपके रिष्टेदारों में पूछों और वो कैसे हैं या तो अच्छे होंगे या वो बुरे होंगे जैसे हैं वैसे नहीं हो लोगे किसी की चर्चा कर लिए कह घ्य है मामा जी तो मामा जीं है अस चाचा जी है काकी तो क की है नई काकी बहुत अच्छी है काकी बहुत बुरी है नद्टिंग इस अग्छ गड़ा इस उनने कुछ कह दिया तो उसका इंप्लिकेशन अच्छ वेगा या बुरा हो या सेम नहीं हो सकता है और लाइफ केसी चल रही है? अजिए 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 पर रहा है तो आपके वही बहुत है और साता में हो साता का मतलब होता है क्या होता है? साता का मतलब होता है साता वेधनिय करम नहीं? यह होता है कि कुछ और होता है तो साता हमें होता है मतलब साता वेधनिय का उदे चल रहा है असाता का उदे नहीं चल रहा है मतलब? मिध्यात्व क्यों? क्योंकि तुमने पुणने में उपा दे बुद्धी करी नहीं बोलते ही साथ मला सारे भोग-भोग सब मिल रहे है ना ताइम से सारी अनुकूलता है ना पुणने का हुदे चल रहे है ना तुम एक तु समझ नहीं आते हैं जवाब क्या दू यह जाल रहे ज़र्ण hetाभा टाइम साथ भच्छा अधर्षण्टता टेपेड़ टाइम साथ अनुका अटक्ते अनुक्तणु तब ए जब साता नहीं खरकने लगे स्वाजल महते है क्या हुलोव प्रौशन तो देनी सकते हो क्या होले है you are reinforcing the fact of everything in life as good or it is bad हम यहरे हैं कि जीवन में कुछ नहीं नहीं है भी नहीं है अच्छ ही कि बुरी है शरीर की बीमारी है कुछ नहीं है लगवा कुछ नहीं है पुद्गल का परिणमन क्यों नहीं ऐसा सोच सकते हो मुझे लिटा यही प्रैक्टिस करनी है हमको यही प्रैक्टिस करनी है कि वो क्या बोलते हैं आप लोग तीस दिन का हुवास करते हो पच खान और क्या क्या होता है मास्कमन इस ला था यह गोडबर है educated मेरा इसने नहीं एक चाहि udah गोड़ है तो मैं सदो क्या हे प्यों मेरा कुछ नहीं ए वो वो दो पुदगल भार अलग अलग रहते थे Apple रहता था, शरीर यहाा रहता था इस शरीर उहा अपन खाया तो वो पुदगल इस पुदगल में आ गया किसी तरीकी से इस पुदगल से निकल गया, हुआ कि कुछ नहीं होना क्यू नहीं ऐसा हो सकता है इसले हम तो निश्चे की बात कर रहे हैं, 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 आप क्या जना भी भी अभार हें, मास खमण भी अभ्हार है, सके असे बैव गति जाओगे तो वो भी अभ्हार है और अगर फुट पाप की है, तो उसजल देव गति जाओगे तो वो भी यहार है, पॉइंट यह है कि मुझे तो किसी से कुछ भी फरक नहीं पड़ना चाहिए, मैं तो यह है, beauty is that, क्यों, क्यों ऐसा करना है, क्योंकि यह fact है, नहीं पड़ेगा, मैं यही बूल रही हूं, किसको पड़ेगा, कैसे पड़ेगा, आप चाहोगे तो पड़ेगा और नह नहीं चाहोगे तो नहीं पड़ेगा, that is the beauty we are talking about, इसलिए तो अनाधी काल से आज तक शुब और अशुब से निकली नहीं पाए हम, यही तो कोशिश कर रहे हैं समझाने की, मैं एक बात बताओ, आप नहीं घबराते हो एडवेंचर से, आप नहीं घबराते हो नरक से, मैं कि नरक को हम यहां बनाते हैं कि नहीं बनाते हैं संसार में, बताओ, कैसे, अब लंडन जाओगे तो वह कौन सा हॉंटेड हाउस होता है, क्यों घुशते हो वह नरक नहीं है, क्या, पैसा देके जाते हो, पैसा देके क्यों जाते हो, बताओ, क्यों जाते हो, हॉरर मोवी क्य यह को तुमको अगर नरग को नहीं जीना है तुमको हिंसा नहीं पसंद है तो इन सब के बीच में क्यों अपने उप्योग को गुसाते हो और अब रहे कैसे गुसाते हो ऐसे जीरो लिटेंसी टाइप को माते हो जीरो लिटेंसी बता है ना कि ऐसे वह 4D 5D का चश्मय ऐसे पहनोगे कि खड़े होगे तो ऐसा लगेगा कि आपके साथ सब कुछ हो रहा है वो मार रहा है माथा फोड़ने आ रहा है वो आपका माथा फोड़ने आ रहा है कि अभी अभी गिरा यहां गिरा अभी गिरा वहां गिरा क्यों गिरने जा रहा है दो हजार रुपे देखे ऐसे लगे का कि गिर रहा है ऐसे लगे का सिर्फ ओड़ रहा है ऐसे लगे का मार रहा है मर रहा है सब और रहा है तेरे साथ क्यों एक्सपिरियंस करना चाता है मुझ आप बता हो जाता है जिस्ते वीडियो गेम से उसमें खुद का अवतार बन जाता है यू किन चूज वाट लुक्स क्लोजस्स तु यू, यू क्रिएट यू अवन अवतार और जाके यसे खेलते हो जिससे कि आपको रियल फील आएके मेरे साथ हो रहा है सब कुछ नरग नीपसंद लहे तो तुम नरग में क्यू जाते हो इस अंसाहर में, बतौँ क्योंकि आपको यह विश्वास है कि यह सिर्फोडेगा लेकिन मुझे कुछ नहीं तुमको गो डर अच्छा लगता है तुमको गई अच्छा लगता है वो जो किया haunted house में जाके वो जो डर लगता है नो कोई एकदम से आएगा ये करेंगा वो डर अच्छा लगता है तुम को अच्छा लगता है you want to experience it अगर नहीं experience करना था तो गए क्यों अंदर government ने बोला था कि नहीं जाओगे तो तुम्हारा अगर तुम्हारी मानेता में यहां जाता है तो तुमको थ्रिल पसंदे की नहीं है मुझे यह बता बंजी जंपिंग में आत्मत्या करने जाता है लग जसी फील आती है बंजी जम्पिंग पता में लोग हो में इसम आप करिये नहीं करिये कि नहीं करिये जब आप कूथे हो इस तो मुझे बता देना के फरक Kingdom और में आप कूद रहेh लो दोनों की वेलोसिटी में या फील में, या एक्स्पीरियंस में, लेकिन बहुत बड़ा फरक्या है, You know you're saving up. You know that you will not get hurt. जटका तो लगेगा नीचे पहुचो के जब पर तुम्हें पता है कि मिसद, कुछ नहीं. तो बंजी जंपिंग तो वही पैसे दे दे कर लेता है, और आत्मत्या में, अलगी चीच चलती है कहां में. अपर बोलते भी बहुत मजाया. बोलते भी हैं बहुत मजाया. जिले. क्यूंकि इसे पता है कि देखो मुझे कुछ नहीं हुआ. मैं तो कूद लिया, दर खतम होगया मेरा. कैसे, आप नरक को क्यूं भोग रहे हो? आप एडवेंचर को क्यूं भोग रहे हो? एक्स्ट्रीम स्पोर्ट्स क्यूं करते हो? अपने आपको इतनी कठिन परिस्थितियों में क्यों डालते हो? क्योंकि तुम्हारी शद्धान है कि मुझे इसमें कुछ नहीं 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 तो समय कृष्टी को नरक में क्यों दुख होगा वो भी तो एक extreme sport, zero latency, एक haunted house में है नहीं है क्योंकि उसको ही पता है कि मुझे कुछ नहीं होएगा अब बताओ कि क्यों आपको परिशानिया वाजाने से यू लाइग गों तो haunted house इप यह इस दिन यू शुट यू शुट बी ओन फॉर नरक इसंट इट गैरंटी मेरी है कि आप मरोगे नी नरक में मझे अब शरीर की आप एकचा भी भी मरोगे आत्मा तो छोड़ दो आत्मा की बात नहीं कर रही हूँ वैकरियक शरीर होता है ना नरक में आत्मा शरीर नहीं मरेगा नहीं जलेगा नहीं कटेगा जलेगा पर नहीं जलेगा कटेगा पर जुड़ ज़ए गैरंटी है 100% गैरंटी है तो तुद यू मस्स्ट बेख्साइटेड इसंट इसंट डो नरग कुई नहीं किसका डर ए जब हॉंटेड आउस का डर नहीं है तो नरग का डर क्यों मुझे गए आपको तो पे करके जाना चाहिए नरग जितने लोग यहां और हॉं उन सब को पे करने नरख जाना चाहिए क्यों नहीं जाते पता पाई फाइस्टार होटल में भी पे करने जाते हो क्योंकि थूड़ा मज्जा भी चाहिए और हॉं बैलेन्स आउट करते हैं अपनी आपको तो आपको क्या डर है मज़े बता है तेक अतिरेंच अवतार क्या फरक पड़ता है अवतार की बात है न गेम में तो मैं कुछ भी बन सकता हूँ तो समय ग्रिष्टी के वो ही भी हो गई है everything is a game isn't it for the आत्मा समय ग्रिष्टी जिसको आत्मा कानुभव हो गया है कि वो जंगल में जाएगा मुनी बन जाएगा उसको शेर आके खा जाएगा तो क्या हुआ it's a part of the game isn't it क्यों एक अत्व भुधी तर चला गया है न समय ग्रिष्टी यही मैं बोल रही हूँ कि जैसे haunted house में जाते वक्त समय ग्रिष्टी रहते हो वैसे आप नरक में समय ग्रिष्टी क्यों नियुक्त मुझे यह जाएगा नरक में तो शरीर की भी guarantee है है ना शरीर समय ताप जियो गे minimum 10,000 तो जियो गे तो जियो गे सात्वी नरक चले जाओगे तो मने वे टीस सबगर की आईउ मिलेगी, तो भी कोई माईकलाल तूम पो मान नहीं सकता है साथ वे द्रग माथ सकता है, जो शरीर में एक अटो गुद्धि है, वो शरीर से उम्हें जुदानी करेगा साथ वे द्रग मैं भी कोई, यह तो अच्छी बात हुई ना, कि बुरी बात क्यों होते हैं दुख शरीर के कारण नरक में नहीं होता है दुख सैयोग के कारण नरक में नहीं होता है आपको पता है यह नरक में जो दुख है वो शरीर और सैयोग के कारण नहीं है नरक के दुख किसके कारण है कशाई के कारण है कशाई की तीवरता बहुत है भाए प्रॉब्लम शरीर और सहो की नहीं है प्रॉब्लम कशाई की तीवरता की है और वो कशाई की तीवरता तुम यहाँ मनुशेगती में रखो तो तुम नरक के दुख यहाँ भी भोग सकते हो You have the choice No और हमारे जैसे जीव जिनको असाता का ओदे नहीं आता है उतने वो तो हॉंटेड हावस में जाके भी भोग लेते हैं जिरो लेटनसी में भोग लेते हैं मतलब वी चूज तो गैड़ आल दा कैसा लग रहा है ये सब दुनिया कुछ कुछ चूर ये बात इड़े इंमाटीरियल या नरक का शरीर या नरक के सैयोग इंमाटीरियल इड़स नौट मेक अडिफल्स आप जाओ ना अगर यही सिमुलेशन में वह जिरो लिटनसी टाइप आपको ऑप्शन दिये जाते हैं के आप जल के मनना पसंद करोगे के आप डूट के मनना पसंद करोगे मतलब in the worst options also you have choice के आप खून खराबा पसंद करोगे और या अदमी चूज करता है जाके के I'll prefer this now I want a variety I don't want the same thing again क्यूँ क्यूँ क्यूंकि तुमको दुख उस संयोग के कारण था कि दुख तुमारी मानने ताके या कशाए के था तो नरक में भी शरीरो संयोग में कुछ नहीं किया ते रा मनुष्यकती में भी शरीरो संयोग कुछ नहीं करता है इसलिए लकवा हो जाए तो बुरा है कि अच्छा है कि लकवा हो जाए तो लकवा है कुछ नहीं पुद्गल है पुद्गल कभी अकड़ गया और पुद्गल कभी फ्लेक्सिबल हो गया क्या करें पुद्गल का परिनमन पुद्गल में मैं उससे कुछ related ही नहीं हूँ, थोड़े टाइम हूँ इसके साथ मैं, मेरे ग्यान में प्रत्यक्ष भासित हो रहा है इसके साथ क्या हो रहा है पर यह एक short period के लिए होगा, यहां से निकल जाओंगा तो नहीं होगा और यहां से कुछ और जाना तो भी नहीं होगा, अब नर नरक है, न अच्छा है न बुरा है, देवगति कैसी अच्छी है कि बुरी है, वैसी है, तो तुम को किसे फरत पड़ेगा, कि मुझे किसी भी experience से कुछ भी फरत नहीं पड़ना चाहिए, अच्छा दिखाने के कि बुरा दिखाने के, कच्छू भी यह, तो दिखा तो, हमें पता है कि हम देखने वाले हैं, हमें पता है कि जो हो रहा है, वो हमें गुसने वाला नहीं है, हम उसमें गुसने वाले नहीं है, ऐसा ही केवल ग्यानी ने पुद्गल के साथ तुम्हारे आत्मा का अस्तित्व जाना है, के नादी काल से लेके आज तक जीव पुद्गल रूप नहीं हुआ, पुद्गल जीव रूप नहीं हुआ, तुम पर्दे में नहीं समा गई, पिक्चर तुम में नहीं समा गई, केवल ग्यानी ने जान लिया कि तुम हमेशा जुदा थे और पर्दा में जो हुआ वो बेरे हुए थे, उसके साथ एक शेत्रावगा थे, मोराग द्वेश एक साथ था, शरीर एक शेत्रावगा पर आ गया, लेकिन फिर भी वो हमेशा अलग नहीं। इसके साथ नहीं नहीं पर आपको वो ज्यादा अच्छा लगता है। जो आपको जादा डराएगा। जो अनितना जादा अच्छा है। इसमें डरी थे, एह पेकार है। उसमें मचाता है। जिसमें जितना जयादा भय क्रेट किया जाएगा, जितना जादाआपको हिला दिया जाएगा। होरर मुवी कौन सी देखते हो कि वो लोग वाटसाइब चालो हो जाएंगे और ये मुवी रात को एक आप भी बारा बज़े देखने का उसका हट फेल हो गया तो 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 तुमने क्रेडिबिलिटी कि इस चीज में मानी कितना लगा इंपक्ट कर सका लेकिन ये जानते हुए कि मुवी मुवी में है और जीव जीव तो नरक की एक्स्ट्रीम में पहुंच जाए शेर खा जाए मुनी बनने पर तिर्यंज गती में महां से महां बुरे से बुरी परियाय मिले लेकिन ये तो सब जगे घूम के आता है ना जीव ने क्या किया इंचारों गतियों में हर जगे जाके गूम के आगया अटका नहीं कहीं पर कहीं मरा नहीं कहीं इसका कुछ कम नहीं हुआ कहीं कुछ जादा नहीं हुआ निगोद में पढ़ा रहा अनादिकाल से तो भी कुछ एक इसका ग्यान केवर ग्यान सभाव उसमें कमने पर तो मैं क्या करके आया मैं चारों गतियो में घुम क्या है फरवा जाए परवा जाए जाए परवा जाए जाए तो फर्रे ओ अभी कहा जाना है तुम खूब घूम लिया तो अच्छा किसे मानना और बुरा किसे मानना जो मैंने अभी समझाया पिछले आदा घंटे में जो भी टाइम विता होगा समय गृष्टी के ज्यान में ये समझ पक्की हो जाती है ये ये नाज सम्मिलित घास को हाथी खाता है पर ज्यानी जन जानते हैं कि अनाज भिन्ने है और घास ये जानते हैं कि ये इसको अच्छा बोलता है वो उसको बुरा बोलता है ना ये अच्छा है ना ये ये रागद्वेश जो हो रहे हैं ये आत्मा के हैं कि नहीं है ये रागद्वेश भिन्ने है और आत्मा में ग्यान का स्वाद भिन्ने है जिसको ग्यान का स्वाद भिन्न गया उसको नरक भी ऐसा और वैसा ही भोग भूमें और वैसी देव कि उसको वैसा ही क्या बह이지ता कि ए शाव जाश यह कोट वैसा खिए पर बश्करदश क्रदशॊंग कि अभी शड़्श करने वाला यह तुम से पर्प्रतार्थ के प्रती भागना कौन करता है अ कि पत्वीकल को इधर उधर लग जाएंगे तो मैं इता ट्रबर्ड होंगा I will just you know सबसे अपने आपको जाड़ के निकल जाओंगा बच्चों से नहीं जाड़ सकते हैं क्यों नहीं जाड़ पाए राग कोई इंट्रेस्ट होता है जो तुमित्तिस काम कर रहे हो रश्मी में आपको बुलाएंगी तो आप आपको जाना पड़ेगा मैनेज करना पड़ेगा और कोई बढ़ेगा मेरा एक गंटे का प्रवचे ने डिस्टर मत करना है वहां च्वाइस नहीं है क्यों क्यों कि हम खुर अटकते हैं हमें हे उपादे बुद्धी होती है तो मल्टिपल चीजों में मैं बार बार उप्यो हुआ क्या किया इसने जैन द्रशन ने बोला कि तुझे तो कुछ होता नहीं है ऐसा केवल ज्यानिव जान लिया आज तक थे तु तु पुद्धृ रभी भूथ कुखा possibilities क्या यहीरे में एक लक्षमन ड्रेखा खड़ी गए और जैसे ही लक्षमन ड्रेखा आ गई तो concept clear हो गया कि अब तुम नाचो जित्ते नाचना है पुद्गल नाचे, पर नाचे, लोग नाचे, गतिया नाचे, करम नाचे, शुब अशुब भाव भी नाच ले लेकिन शुब अशुब भाव और आत्मा के बीच में एक लक्षमन ड्रेखा खिप चुख है, हमको ये पता है कि हमारा जो ये सैल है, इससे ना मैं बाहर जाना हूँ, ना कोई आके मुझे बीच कर दो, और ऐसा किस ने कहा तुम से, कोई बेफो, अज्यानी, संसार का राग्य ज्वेशी जीव ने नहीं कहा, सरवग्य भगवान ने डाइरेक्ट, कौन सरवग्य जो पूर्ण वीत्रागी हैं, जिनको तुम में कुछ बताने में सही घलत को इंट्रेस ने, उनके ये वानी खिरी ही कि तुम तो ऐसे सेल में एकदम सेफ गाड़ेड हो, लक्षमन रेखा है, I am safe inside myself, तो अब क्या करना है, कि कुछ नहीं करना है, तुमको ये जानना है कि ये लक्षमन ड्रेखा है, तुमको पता नहीं, प्रॉब्लम क्या है, रेखा नहीं है, कि तुमको पता नहीं है, और अगर पता भी चल जाए, तो विश्वास उस पर नहीं है, जिसे क्या पता, क्या पता, कुछ हो जाए तो हो जाएगा, नहीं, what if what they told me was not right, आपको पता है, कई जगे पे जो हॉंटेड हाउस टाइप होते हैं, महाँ पे बिलो सर्टे नहीं होता है, क्यों नहीं होता है, क्योंकि आठ साल से पहले सम्मे जर्शन नहीं होता है, उनकी माननेता इस बारे में इतनी पक्की नहीं होती है, बच्चे को वाकई में बेहोश हो जाएगा, हाट फेल हो जाएगा, उसे लगा कि वो शेर उसे खा जाएगा, उनकी कचास है, ऐसे हमारे कचास है, अब हम पक्के हो जाते हैं जब हॉंटेड हाउस में, तो आप संसार के नरक में क् पक्के हो सकते हैं बात यह अब कुछ लोग बड़े होने के बाद भी पक्के नहीं हो पारते हैं वह हुंटड़ अपस के लिए हां कि उनको लगता है कि वह पक्के नहीं है समय किस्टी हाथ डिजीज वाला भी होएगा तो उसे कुछ नहीं होएगा अब तो अज्यूम कर लेत इसलिए पिचारी कुंद कुंदाचारें को इतने नाम ले लेके बताना पड़ा केवल ग्यानी ने देखा कुछ नहीं हो आज तक किसी के कुछ नहीं हो ना कभी होगा तुम जैसे हो वैसे हो अब इनने आगे पड़ा आप वड़ना वो नेक्स्ट वारी लाइन उसके बाद अब गया है दब गया है इस अप्रेस हो तो बस यह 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 मैं लगा रहता हूं और आग्वेश कंटिनिसली जिसके बेद अग्यान जोती पुद्गर्ण में अपना बंशाकित करते हैं बिल्कुल रुपना तो यही समझाए जो मैंने एकदम बात आइए कि बेद गयान जोती पूर्ण तहए अस्त हो गई है यहलों कि जो zero latency में जाये बेद कशा ना करे ना रख जाये बेद का्शा ना करे मूवी देखे बिद गयान ना करे haunted house में जाए भेद विग्यान ना करे तो क्या होगा कि अज्ञान से विमोहित हिर्दे जिसका वो मानता है यह सब बस मुझे impact कर देगा मैं मर जाओंगा मैं मर जाओंगा मैं दुखी हो जाओंगा मैं नरग गया तो दुखी हो जाओंगा तो अपने आपको उससे मिक्स करें ऐसा अप्रति बुद्ध अज्ञानी जीव स्वपर का भेद ना करके स्वव अपर का भेद नहीं करता है मिक्स हो जाता है उन अस्वभाव भावं को अपना मानता हुआ मेरे साथ हो रहा है यह सब कुछ पुद्ध गल रवे में अपना अपन स्थापित कर लेता है ठीक है यह पुद्ध गल रवे मेरे हैं नेक्स्ट ऐसे अग्यानी जीव को समझाते हुए आचार्य देख कहते हैं कि दुरात्मन ये दुरात्मन ये दुखी आत्मा सुन मेरी बात दुस्ट आत्मा भी हो सकता है लेकि ये दुखी आत्मा मानना गास और अनाज को पलब अविवेग पूरवग एक साथ खाने वाले हाथी के समान उस्वो और पर को मिला कर एक देखने के इस स्वभाव को छोड़ छोड़ संशय विपर्या और अनध्य वसाय से संपूर्णत रहिद एवं विश्वाश के विश्व की एक मात्रव अध्वित्य जोथी ऐसे सर्वभनिया के ज्ञान में जाने गए नित्य उप्योग लक्षन जीवद्रव्य पुद्गल कैसे हो गया जो तू कहता है अनुभव करता है कि पुद्गल द्रव्य मेरा है तो वो यह पूरा एक्जाम्पल आ गया घास और अनाजवान अब वह बोल रहें कि भगवान ने देख लिया तो फिर ते को डाउट किस बात का है कैसे हो गया तो इस रूप यह तेरे रूप कैसे हो गया हुआ हंड़ेट परसेन कुछ नहीं हुआ है है यदि किसी भी प्रकार से जीव द्रव्य पुद्गल द्रव्य रूप हो और पुद्गल द्रव्य जीव रूप हो तब भी नमक के पानी ते अनुभव की ब्रांती तेरे यह अनुभव ती ठीक हो सकती है कि यह पुद्गल रव्य मिले है कि इसा तो किसी भी प्रकार से बनता नहीं है रुकना नमक का पानी का उधारन समझा देती हूं और फिर यह उल्टा उधारन दिया है यह घटित नहीं हो रहा है आत्मा के उपर यह बोल रहे हैं कि अगर तू नमक के पानी की तरह होता तो तेरी मानिता सही होती कि पुद्गर ते रहा है कि नमक का पानी कैसे कि यह बोल रहे हैं कि नमक का लक्षण क्या है खारापन पानी का लच्षण क्या है बहना थीक है तो यह प्रवाही बना लिया है पानी का और नमक में लिया है खारापन अब क्या खारी चीज नमक का पान और क्या नमक में मिक्स पानी है तो क्या बहती हुआ पानी खारा हो सकता है कि हो सकता है लेकिन जीव और पुद्गल या राग्वेश ऐसा नहीं वो ऐसा है कि जहां अंधिकार है मां प्रकाश हो सकता है कि नहीं हो सकता है जहां प्रकाश है मां अंधिकार हो सकता है कि नहीं हो सकता है तो ये ये बात सिद्ध कर रहे हैं, कि इन दोनों में ऐसा सामन जिस से नहीं है जीव और पुद्गल में, कि ये एक साथ मिलकर रह सके, ये दोनों विरोधी लक्षन वाले हैं, ये बात यहां समझ रहे हैं, आप पड़ो इसके आने कर, इसी बात को अधिक स्पष्ट करते हैं जिस प्रकार खारेपन का लक्षन, खारापन है लक्षन जिसका ऐसे नमक पानी रूप होते दिखाई देते हैं, और प्रवापन है लक्षन जिसका ऐसा पानी नमक रूप होते दिखाई देता हैं, क्योंकि खारेपन और प्रवापन में एक साथ लेने में कोई विरोध नही कोई बाध किन्तु निथ्या उप्योग लक्षण वाले जीव ड्रविया नहीं डिखते और निथ्या अनुप योग लक्षण वाला यह समझ में आया किसको नहीं आया समझ में बोले जैसे अंधकार और प्रकाश एक साथ नहीं रह सकता है वैसे जीव और पुदगल भी एक साथ नहीं रह से ऐसा नहीं है जैसे नमक और खारा अक्या नमक और पानी है ऐसा नहीं है जीव और पुदगल के दोनों एक साथ एक ही चीज बहते रहे यह हमेशा अलगी रहते हैं अगर यह एक साथ को एक्जिस्ट कर सकते तो हम कह सकते थे जीव पुदगल काया पुदगल जीव काया, but they can't coexist, that example should not apply on us. ठीक है? किसी प्रकार जड़ो चितन भी एक नहीं हो सकते हैं, इसी लिए तू सर्व प्रकार पसन रहो, अपने चित को उज्वल करके, सावधान को और सुध्रव्य कोई ही या मिन्दा है, उस प्रकार अधुमा पुदगल काया है, एक तेकित, एक तेकित, एक तेकित, रुखना, रु अभय मतलब समझते हो ना, तुझे किसी से डरनी की आवशिक्ते ही नहीं है, ये बात बताकर, कि जीव पुदगल रूप नहीं हो, पुदगल जीव रूप नहीं हो, जैसे मैंने आपको ये बात बताई, कि नरक में शरीर और सहियों की वैसे आप दुखीन नहीं हो, ये क्यों, जैसे होंटेड हाउस में तुम्हें कुछ नहीं होता, वैसे ही नरक में भी तुम्हें कुछ नहीं होता है, शरीर समेथ कुछ नहीं होता है, तो हमने आपको जब ये बताया, तो आपके मन में एक दम आये हो, कि अरे मुझे तो किसी से गमरानी की आवश्यक्ता ही, नहीं है, I am so safe, वो लक्षमन ड्रेखा बताकर, तुम्हारा safe share बताकर हमने जो अभेदान दिया, और किसकी बात से दिया, कि यह मैं नहीं कहता हूँ, कुंद कुंदाचारी नहीं कहते हैं, कि केवल ज्यामिने जाना है, तो अब यह कहते हैं, इसलिए तु सर्व प्रकार प्रस में, तो अब एकदाँ प्रसन्न हो जाओ, सार प्रकार से प्रसन्न हो जाओ, तो नहीं किसी से नहीं घबरागा, तो वो बर्ड में भी, प्रसीदस वो शायद होएगा, इसका संस्क्रित ओला वर्ड, उपढ़ना, उसमें जो फील है, वाक्य में कि ना हो, रिलाक्स, प्रसन आप अधापी नहीं, ये जानों, वो जानों, ये करों, वो करों, ऐसा नहीं वा, ऐसा नहीं वा, छोड़, कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं होगा, कभी कुछ नहीं तेरे साथ हो सकता है, आराम हो, चान, जो हो रहा है हुए, नहीं, आम लोग चानते नहीं हो, वो बहुत प तुम्हारे साथ में दुनिया भर के शड्यंत्र रचे चले जाएं तो भी अन्हुनी कि करम तुम्हारे साथ जाने क्या-क्या तोड़ा मरोड़ा कर दे तो भी मेरे साथ शान शान कर थब जै शान कर दो शान श्यान को चुछ नहीं अन्हारे सांवधान आशाथ तो इसवाया जाया वजब ऐसे अपने आत्मा के प्रती साथव धान काम जो हो रहे हैं कर होने दो करने दो उसमें व्यग्रता नहीं आकुलता नहीं टेंशन नहीं हो यह हो जाएगा तो गोजह कुछ नहीं हो जाएगा कहीं पहुंच जाओगे कुछ नहीं पहुंच जाएगा सब सही है, लेकिन अपने आत्मा की प्रतिसाव है, अपने वीतराथ भाव को मिंटेन करने के लिए जो करना पड़े वो करना, यही बात अब इसके बाद आ रही है, और स्वाधा स्वाधरव्य को ही यह मेरा है, इस प्रकार अनुभव करो, बहुत बढ़िया गलश है जो इसक सबसे घबराना नहीं है, इसलिए तुम्हारे मनुश्य भव का एक मात्र लक्ष्य क्या होना चाहिए, के अई कथम अपी मृत्वा, तत्व कौतु हलीसंग, फेवरेट लाइन, अई कथम अपी, अरे कैसे भी, कथम अपी, मृत्वा, मरकर भी, तत्व कौतु हलीसंग, तत्वों का कौतु हली बन, कौतु हल मतला आप जानते हो ना, very curious, very excited to know, yeah, inquisitively, मुझे मालूम करना है, क्या है, क्या है, यह बहुत बढ़ा secret है मेरे पास में, क्या है, क्या है, क्या है, बताओ ना, तत्व का कौतु हली बन, यह तत्व का जो अभी इतनी बढ़ी बात बताई, और क्या बता रहे हैं मेरे बारे में, एक एक वाक्य, ऐसा, क्या बोलते हैं, अमोग, भ्रमास्त्र, ऐसा बान है, जो मुझे दुनिया की हर चीज से बचा सकता है, और क्या कहते हैं, और क्या बताते हैं, तो, तो मरकर भी, कथम अपी मृत्वा, किसी भी तरह मरकर भी, मतलब whatever you get subjected to, कि मेरा सब चॉपड हो जाएगा, तुम्हारे इसके चक्कर में हो जाने दे, चॉपड हो जाने दे, कुछ नहीं हो एगा, तोन समझ रहा आप ही है, यह अमरे चंद्राचारी के दिल से निकले हुए शब्द है, कि अपनी आत्मा का अनुभाव भव, अपनी आत्मा का अनुभाव कर, कि तब्यत खराब हो जाए, कि बच्चे की खतम हो जाएगी, पढ़ाई नहीं हो पाएगी, कि, whatever is the price, you have to pay for it, pay, it's worth it, this is the only thing which is worth your human life, कि तत्व का कौतुहली बन, क्योंकि जो तत्व का कौतुहली बनता है, उसको ही आत्मा का अनुभाव होता है, ऐसा कहते हैं कि आत्मा की अनुभुती के पहले, अज्ञानी को, जो सम्यक्त के संमुख सम्यक्स इस्टी है, उसको अपने आपको जाननी की उत्कंथा कितनी तीव होती है, आपको पता है कितनी तीव होती है, कि अगर मचली को पानी से बाहर निकालो, तो उसे पानी में जानी की उतकंथा कितनी तीवर होती है, बताओ मुझे, कितनी तीवरिक्षा होती है, उसका अगर एक अटक जाए ना, फिन, कोई चीज पर, उसे पताओ कि मैं उछलूँगी तो फिन कट जाएगा, तूट जाएगा, पर मैं पानी में पहुंच जाएगा, चाहेगी कि नहीं जाहेगी, एट एट एनी कोस्ट, उसे पानी चाहेगा, सम्यक्त्व सन्मुख मिठ्या जिस्टी, अपने आत्मा को जानने के लिए, इतना तीवर रुचिवन्त होता है, कि जैसे कि मीन जल से बाहर निकलती है, उसे पानी में जानने कि, जतना जादा इच्छा होती है, इतनी एसी रुचिए हो, कोई भी कारे होने से पहले उसका एक बहुत हाई होता है, जैसे लोहा कब फ्लैट होएगा, जब एकदम गरम होएगा, तुम गरम कब होगे, कैसे होगे, बताओ, गरम कैसे होगे, कि जब रुचिए आई बहुत ज्यादा आत्मा को जाने कि, भेध विज जब चर्मोत क्रिष्ट सीमा को पहुंच जाता है, हर चीज में भेध भेध होता रहता है, क्योंकि वो मार चाहिए अनादी काल का, जो मेरा मिध्यात्व है उसको, वो शद्धान नी पलड़ता, ज्यान हो जाता है, शद्धान नी पलड़ता, इसलिए प्रमादी नहीं होता प्रमाट की जाता है है, जो में इस समया, ऑकलता नी होता है, प्रमाट की समया थे और बॉर्षी वी, जहता है, जभ्डेश मिला शद्धान पलड़ता की कि उनको इनको तुमेह उने चाहिए बड़ता है, जब दो कि उनको अप्देश, इंको ऑट इपूराज्दा होता है, के आपकी रूची हो जारूरी हैं किसी के इमिजेटली हो जाये और किसी के सालोह लग जाएं वह हो सकता है पर काँ तब होएगा जब intensity उत्ल हो रुचि के तीवःता की बात्चेla है काँवी बोल रहे है कि कैसे मूर्टेः पाश्वाथि मुहूर्थम मूर्थे बोलते हैं मूर्थिक शरीर को यह शरीर है ना यह मूर्थिक शरीर है पाश्वाथि यह पडौशी बन जा मूरत मयाने एक मूरत के लिए एक अंत्र मूरतு के लिए तु ये शरीर का पड़ोसी बनके तो दीख अजए में गिवंकॉस्ट तत्व का कहतं हलीवान आत्मा का अनुभव करो शरीर का पड़ोसी बनके एक उंत्र मूरत तक हिष स्क1 and you are done कि एक्तम आत्मा इस शरीर से भिन प्रिथक प्रिथक मतलब जुदा जुलसंतम याने की विलसित होता है शरीर से भिन आत्मा तुम्हें जानता जग इस याने की तब इमीजियेटली मूर्त्या साकम एकत्व मोहम जान मूर्त्या याने की शरीर के साध एकत्व का जो मोह है त्यजसी उसको छोड़ देता है आत्मा नुभूती होती है तो ये बात को जान जो इसमें आत्म भाइना भी फीका में इस बात को जान ये फील कर के मैं कैसे जुदा हूँ इस सबसे भेद विज्ञान ज्योती को बहुत स्ट्रॉंग अपने अंदर में अनुभव कर भिन्न हूँ भिन्न हूँ और फिर at any given cost this is my priority nothing else is priority this is my priority और इसकी रुची जब इत्ती बलवन्त होईगी शरीर का पड़ौसी बनके शरीर को जानेगा हर चीज को जानेगा तो तेरा पर से भेद विज्ञान होकर आत्मा की अनुभूती उसी चंड हो जाएगी प्रगट और ऐसा अंतर मूर्द तक चला तो तुझे केवल ज यांती प्राक्ति भी हो जाएगी यह बात यहां पर आईए इस इस तरीके से अनुभव करना यह हमारा लक्षे होना चाहिए और यह वाली भी मैंने कर लिए इसको आप रीड करना है बढ़ जाके यह फीलिं अंदर से बहुत स्ट्रॉंग आने चाहिए अब समय हो गया है त प्राक्ति प्राक्ति एक बावारी कि तुमुण वाली मैंने तुमुछ नहीप कर देचे को आता है यहीर की यह कित घ्किके रफ़ चाहिए यह बास्वां से रह एकि कर दो कि यह हता है तुमुण से को